हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि conveyor belt के गियर बॉक्स के लोड को कैसे कम कर सकते हैं हम। अगर आपके conveyor belt के गियर बॉक्स में ज़्यादा लोड पड़ रहा है कुछ कारणों की वजह से, तो क्या होगा, आपके conveyor belt का गियर बॉक्स जो है उसकी लाइफ जो है वो कम हो जाएगी और ये आपके conveyor belt के गियर बॉक्स के लिए सही नहीं है। गियर बॉक्स आपका फेल भी हो सकता है। तो दो तीन ऐसी छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिन्हें हम अक्सर नज़रअंदाज कर देते हैं, जो कि हमारे conveyor belt के गियर बॉक्स के लोड के बढ़ने का बहुत बड़ा रीज़न बनती है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको कहना चाहूँगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस मैं अपलोड करता रहता हूँ। 1100 से ज़्यादा वीडियोस जो है मैंने अपने चैनल पर अपलोड कर दी है। आपको हर एक टॉपिक के ऊपर वीडियोस मिल जाएंगी। तो फिलहाल चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो पहला रीज़न है conveyor belt के ग्रेविटी टेकअप यूनिट में वेट का बढ़ जाना। और वो कैसे बढ़ता है? रनिंग conveyor बेल्ट्स में मोस्टली क्या होता है, वेट कंडीशन में अगर मटेरियल जा रहा है या फिर ड्राई कंडीशन में भी मटेरियल है, तो धीरे-धीरे क्या होता है, ग्रेविटी टेकअप यूनिट के ऊपर में मटेरियल एक्यूमुलेट होने लग जाते हैं, यानी कि जमने लग जाते हैं। धीरे-धीरे वो मटेरियल वहाँ पर इकट्ठा होते जाता है, है ना, जिसकी हमें सफाई करते रहना बहुत ही ज़रूरी है समय-समय पर। अगर हम सफाई नहीं करेंगे तो वो क्या है, ज़्यादा इकट्ठा हो जाएगा, जिसकी वजह से ग्रेविटी टेकअप यूनिट का वेट बढ़ जाएगा और वेट जब बढ़ जाने की वजह से बेल्ट का टेंशन बढ़ेगा और जैसे ही बेल्ट का टेंशन बढ़ेगा conveyor belt के गियर बॉक्स के ऊपर लोड बढ़ जाएगा। गियर बॉक्स के साथ-साथ मोटर के ऊपर भी लोड बढ़ जाएगा। दूसरा रीज़न है conveyor belt के स्कर्ट बोर्ड का प्रॉपर नहीं होना। प्रॉपर नहीं होना का मतलब ये है, जैसे कि जहाँ पर मटेरियल ट्रांसफ़र हो रहा है conveyor belt में, जो ट्रांसफरिंग शूट है, है ना, तो हम मोस्टली क्या होता है उसे छोटा बनाना चाहिए, यानी कि ज़्यादा लेंथ तक नहीं होना चाहिए। ज़्यादा लंबा स्कर्ट बोर्ड अगर आप लगाएंगे और ज़्यादा लंबे दूर तक वो बेल्ट से कांटेक्ट में रहेगा, क्योंकि देखिए स्कर्ट का जो रबर होता है वो क्या करता है, बेल्ट को प्रेस करके रखता है, दबा के रखता है, है ना। तो वो जितना कम रहेगा उतना ही कम फ्रिक्शन होगा आपके conveyor belt को। तो कम रहना चाहिए जिससे कि कम फ्रिक्शन जनरेट हो और कम लोड क्रिएट हो आपके conveyor belt के गियर बॉक्स में। तो ये भी बहुत ही छोटा सा रीज़न है जिसे कोई ध्यान नहीं देता है, लेकिन ये भी एक रीज़न है।
तीसरा रीज़न है आइडलर्स का प्रॉपर फंक्शनिंग ना करना, जाम हो जाना या फिर डैमेज हो जाना। तो देखिए हमारे conveyor belt के जो आइडलर्स होते हैं, अगर वो फ्रीली मूव नहीं करेंगे, रोटेट नहीं करेंगे तो क्या होगा, फ्रिक्शन बढ़ जाएगा। फिर से क्या होता है, मोस्टली डस्ट की वजह से और मटेरियल की वजह से, इन्हीं कारणों से आइडलर्स जो हैं रुक जाते हैं कभी-कभी। तो उन्हें क्या होता है, समय-समय पर हैमरिंग करते रहना पड़ता है चेकिंग के दौरान, ताकि वो फिर से रोटेट होने लग जाए, या फिर जब उनकी बियरिंग्स चली जाती हैं तो उन्हें फिर रिप्लेस कर देना चाहिए, जिससे क्या होगा, आपके बेल्ट पर एक्सेस लोड नहीं होगा। फ्रीली वो रोटेट करेगा तो बेल्ट भी फ्रीली मूव करेगा। अगर वो रोटेट नहीं करेगा, जिससे क्या होगा, स्लाइडिंग कांटेक्ट वहाँ पे होने लग जाएगा, फ्रिक्शन बढ़ जाएगा और आपके बेल्ट का लोड बढ़ जाएगा, इनडायरेक्टली आपके गियर बॉक्स का लोड बढ़ जाएगा। तो ये इंश्योर करें कि आपके conveyor belt के सारे आइडलर्स जो हैं वो फ्रीली रोटेट कर रहे हैं। इसके साथ ही चौथा रीज़न है conveyor belt का ट्रैकिंग सही से होना चाहिए, यानी कि conveyor belt सेंटर पे चलना चाहिए। मोस्टली कई बार क्या होता है, conveyor belt स्वे होके चलता है, कभी किसी साइड में शिफ्ट हो जाता है, कभी किसी साइड में शिफ्ट हो जाता है। तो ये आपको इंश्योर कर लेना है कि आपका conveyor belt सेंटर में चले। अगर कहीं से टकराएगा वो तो फिर वही फ्रिक्शन बढ़ेगा आपका, फ्रिक्शन बढ़ने की वजह से आपके conveyor belt का लोड बढ़ेगा और आपके गियर बॉक्स का लोड बढ़ जाएगा। तो ये कुछ छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं जिन्हें अगर आप ध्यान में रखेंगे तो आपके conveyor belt के गियर बॉक्स पे लोड कम पड़ेगा और लोड कम पड़ने की वजह से, लोड की वजह से आपका गियर बॉक्स फेल नहीं होगा। तो आप ये भी कह सकते हैं कि आपके conveyor belt के गियर बॉक्स की लाइफ इंक्रीज हो जाएगी और आपका conveyor belt प्रॉपर फंक्शनिंग कर पाएगा। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।